Namaskar friends, Online tech सब कुछ हिंदी में एक बार फिर से आपका स्वागत है। लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर लें और इस चैनल को सब्सक्राइब।
चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं S B I C S P portal के बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में हम बात करने वाले हैं। जी हाँ, यहाँ पे हम आज बात करने वाले हैं date of dispatch to branch. यहाँ पे ये ऑप्शन जो है हमें काफ़ी दिनों से मिला हुआ है, लेकिन यहाँ पे जो है इस ऑप्शन का कोई भी लगभग CSP यूज नहीं करता है या इसका जो है प्रयोग नहीं करता है। तो यहाँ पे इसका क्या इंपॉर्टेंस है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो के नीचे लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि S B I C S P से रिलेटिव या बैंकिंग से रिलेटिव कोई भी अपडेट आती है तो मैं समय समय पर इस चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ। चलिए यहाँ, यहाँ पे हम बात करने वाले हैं आज जो है date of dispatch to branch. यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे क्या करना होता है। सिंपली कोई भी अगर फॉर्म हम branch में भेजते हैं तो उसका सबसे पहले यहाँ पे हम रेफरेंस नंबर डाल करके यहाँ पे सबमिट करते हैं ताकि वो जो है bank के रिकॉर्ड में आ जाए। तो यहाँ पे ऐसा बहुत कम CSP करते हैं, ना के बराबर करते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो है टाइम वेस्ट लगता है, क्योंकि इसका उस तरह से यूज नहीं है, क्योंकि हम जो है डायरेक्ट branch में अपना फॉर्म सबमिट करते हैं और वहाँ से रिसीविंग लेते हैं अपने जो है रिसीविंग रजिस्टर पे। उसके बाद जो है branch जो है उसको मेकर चेकर वगैरह कर करके वो कंप्लीट हो जाता है। तो उसका यूज जो है यहाँ पे ना के बराबर है, इसलिए इस लोग जो है इसको कम यूज करते हैं। लेकिन यूज इसका तब बढ़ जाता है जैसे कि अगर हम देखें इन दिनों बहुत सारे CSP का लेगेसी फॉर्म करके जो आपको लिस्ट मिला होगा, उसको देखते हुए अगर उस तरह का यहाँ पे डाटा हमने सबमिट किया होता, अगर branch ये पहले ऑप्शन हमको प्रोवाइड की होती, जो हमने लिंक branch में फॉर्म को सेंड किया हुआ है, इस तरह से डाटा अगर हमने भी यहाँ पे रेफरेंस नंबर डाल करके dispatch to branch date wise हम किए होते तो आज जो है हमें पे ब्लेम होता है कि CSP जो है वो फॉर्म को जो है branch में नहीं जमा किया है, तो उस तरह का ब्लेम हम पे नहीं पड़ता। तो इस तरह से आप जो है जो भी फॉर्म को जमा करें इसमें आप जरूर सबमिट करें, बहुत ही कम समय लगता है, ताकि आपका जो है bank के रिकॉर्ड में जो है वो फॉर्म आपका जो है लिंक branch में जमा हो जाए। तो इस तरह से आप सबमिट करके हो सके तो अपने जो है account opening फॉर्म को branch में जमा करें, क्योंकि इस तरह से फ्यूचर में कभी भी वो फॉर्म आपसे मांगा जा सकता है। रजिस्टर आपका जो है इधर का उधर हो जाएगा, लेकिन ये जो branch का जो है सर्वर में अगर आप एक बार में जो है एक बार इसको जो है डिस्पैच टू लिंक branch में अगर सबमिट कर देंगे तो वो branch के रिकॉर्ड में हो जाता है। तो इस वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो छोटी सी कैसी लगी, थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो के नीचे लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि S B I C S P से रिलेटिव या बैंकिंग से रिलेटिव कोई भी अपडेट आती है तो मैं समय समय पर इस चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के महत्वपूर्ण अपडेट के साथ।